नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Civil Gyan में। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आप Labour rate से अपना घर बनवा रहे हो तो उसको बनवाने में आपका कितना खर्चा आएगा, Labour rate में क्या-क्या इंक्लूड होगा, क्या-क्या इंक्लूड नहीं होगा। साथ ही दोस्तों हम दूसरा बात करेंगे कि अगर आप घर बनवाते समय कॉन्ट्रैक्टर हायर करते हो विद मटेरियल तो उसका आपका कितना खर्चा आएगा। तो दोस्तों हम बात कर लेते हैं 1000 स्क्वायर फुट के घर के लिए। मान लीजिए आपका 1000 स्क्वायर फुट का घर है जिसका फ्रंट हो गया आपका 20 फीट का और गहराई होगी 50 फुट की। अगर दोस्तों दो फ्लोर का है तो आपका टू इंटू वन थाउजेंड, दो हजार स्क्वायर फुट हो जाएगा। अब दोस्तों इसमें आप जो भी प्लान करते हो, two B H K, three B H K, जो भी प्लान करते हो, इसके लिए आपको प्लान चाहिए। सबसे पहले आप किसी भी आर्किटेक्ट से प्लान बनवा सकते हो, उसके लिए आपको 4000 से 5000 रुपए स्क्वायर फुट का खर्चा पड़ जाएगा प्लान बनवाने के लिए, क्योंकि आपका 3 से 5 रुपए पर स्क्वायर फीट का खर्चा, खर्चा पड़ता है प्लान बनाने का आपका। सबसे पहले दोस्तों बात कर लेते हैं हमारे Labour rate के बारे में कि Labour rate में आपका क्या खर्चा आएगा। तो दोस्तों मार्केट में फिलहाल Labour rate 200 से 230 रुपए पर स्क्वायर फीट का चल रहा है। अब इसमें लेबर आपको क्या-क्या करके देगा, तो उसमें आपको फुटिंग करके देगा, एक्सकेवेशन करके देगा, पीसीसी करके देगा, steel binding, all concrete column and slab shuttering. Shuttering में दोस्तों मटेरियल उसी लेबर का होगा इस रेट में। प्लास्टर करके देगा, पैरापिट वॉल बना के देगा। दोस्तों कभी-कभी वो पैरापिट वॉल आपको नहीं बना के देगा, अगर आपकी काफी कॉम्प्लिकेटेड डिजाइन वाली पैरापिट वॉल है तो, तो आपको पहले ही डिसाइड कर लेना है, पूछ लेना है उससे कि भाई पैरापिट वॉल बनाकर दोगे या नहीं। मार्बल करके देगा और आपकी टाइलिंग करके देगा। अब बात कर लेते हैं वो क्या-क्या आपको करके नहीं देगा। तो दोस्तों आपको प्लम्बिंग करके नहीं देगा, पेंट करके नहीं देगा और इलेक्ट्रिक वर्क नहीं करके देगा। दोस्तों हमारा 2000 स्क्वायर फुट का प्लान है, मान लीजिए दो फ्लोर है, तो हम मिनिमम रेट भी अगर पकड़ के चलते हैं 200 रुपए का, तो 200 इंटू टू थाउजेंड हो गया हमारा 4 लाख रुपए का खर्चा आएगा अगर आप Labour rate से घर बनवा रहे हो तो। अब बात कर लेते हैं दोस्तों हमारे बाकी, अगर हम और काम करवाते हैं तो उसमें हमारा क्या क्या खर्चा आएगा। तो अगर प्लम्बिंग आप करवाते हो, मिनिमम हम 8 रुपए इस पर स्क्वायर फुट का खर्चा लेके चले तो एट इंटू टू थाउजेंड हमारा 16,000 का प्लम्बिंग में खर्चा हो जाएगा। इलेक्ट्रिक का मिनिमम हम 7 रुपए स्क्वायर फीट का लेके चलते हैं तो सात इंटू टू थाउजेंड चौदह हजार रुपए का हमारा इलेक्ट्रिक का वर्क पड़ जाएगा। कारपेंटर मिनिमम दोस्तों 15 रुपए पर स्क्वायर फुट अगर लेता है तो पंद्रह इंटू दो हजार तीस हजार रुपए का हमारा कारपेंटर का खर्चा आ जाएगा।
पेंटिंग दोस्तों मिनिमम आठ से दस रुपए पर स्क्वायर फुट हमारी पड़ती है। अब अगर दस भी लेके चले तो दस इंटू दो हजार, ये हमारा बीस हजार का पेंटिंग में खर्चा आ जाएगा। अगर तीन चारों को हम जोड़े तो ये हमारा अस्सी हजार बैठ जाएगा, जो कि मैक्सिमम डेढ़ लाख तक भी जा सकता है। अब चार लाख प्लस अस्सी हजार तो चार लाख अस्सी हजार अप्रोक्स हमारा पांच लाख का कंप्लीट अगर हम Labour rate पे काम करवाते हैं तो ये खर्चा हमारा ऐसे पड़ जाएगा। अब दोस्तों बात कर लेते हैं हमारे कॉन्ट्रैक्टर अगर हम हायर करते हैं विद मटेरियल तो वो कितने रुपए लेगा। दोस्तों मार्केट में बारह सौ से अट्ठारह सौ रुपए पर स्क्वायर फीट का रेट कॉन्ट्रैक्टर विद मटेरियल का चल रहा है, इस बात का आपको ध्यान रखना है। दोस्तों अगर टोटल एरिया हमारा दो हज़ार स्क्वायर फीट है तो बारह सौ को दो हज़ार से अगर गुणा करते हैं तो ये हमारा चौबीस लाख का खर्चा पड़ जाएगा अगर हम कॉन्ट्रैक्टर से बनवा रहे हैं विद मटेरियल। लेकिन इसमें आपको एक बात ध्यान रखनी है, जब भी आप कॉन्ट्रैक्टर को काम देते हो तो आपको एक एग्रीमेंट जरूर करवा लेना है। उसमें मेंशन कर लेना है कि आपकी टाइल कौन सी कंपनी की रहेगी, सीमेंट, सरिया और वायरिंग अगर करेगा तो वो कौन सी कंपनी की रहेगी और कितने टाइम में हमारा घर बनाकर दे देगा। दोस्तों वरना आपकी बाद में बहुत झगड़ा होता है काम को लेके, कॉन्ट्रैक्टर बीच में काम छोड़ के जा भी सकता है, तो इस बात का आपको ध्यान रखना है। तो दोस्तों ये थी हमारी आज की कंप्लीट video. उम्मीद करता हूं आपकी समझ में आ चुकी होगी, video आपको पसंद आई होगी। दोस्तों अगर आपको video पसंद आई है तो हमारी video को ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए, इस video को like और comment जरूर कीजिए और चैनल को Subscribe कर दीजिए ताकि आप सभी को लेटेस्ट अपडेट समय समय पर मिलती रहे। धन्यवाद दोस्तों।